हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम and welcome back to your very own Patel's kitchen. मैं हूं मुबीना पटेल और आज है डे फोर्टीन ऑफ रमज़ान यानी कि चौदहवां रोज़ा। और आज के इफ्तार में मैंने बनाए थे Paneer satay. तो पनीर को मैंने फिंगर्स में इस तरीके से कट कर लिया है। मेरे पास पनीर का 200 ग्राम का ब्लॉक था, उसको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। दो टेबलस्पून मैदा, दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर, नमक टेस्ट के according, black pepper powder half teaspoon, लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून, एक टीस्पून विनेगर, एक टीस्पून रेड चिली सॉस, एक टीस्पून सोया सॉस और मैं ऐड करूँगी एक टेबलस्पून सेजवान चटनी। और इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिला लूँगी। इसके अंदर पानी ऐड करके मैं एक बैटर रेडी कर लूँगी। मैं इसके अंदर हल्का सा orange red food colour add करूँगी क्योंकि इसका कलर अच्छा मार्केट वाला लगे। ये ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हो। तो ये बैटर रेडी हो जाता है तो मैं क्या करूँगी कि ऑयल गर्म होने के लिए छोड़ दिया है मैंने। ऑयल के गर्म होते ही मैं पनीर को बैटर के अंदर डिप करूँगी और पनीर को फ्राई कर लूँगी। तो ये पनीर को ऑयल में अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। मैं एक एक करके सारे पीसेस को ऐड कर दूँगी और पनीर को फ्राई कर लूँगी। फ्रेंड्स, रेसिपी बहुत इजी एंड सिंपल है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मैंने बहुत सारी रेसिपी शेयर की हुई है तो आप चेक ज़रूर कर लेना, लिंक आई बटन पर दे दूँगी। तो ये देखो पनीर अच्छे से फ्राई हो गया है तो मैंने इसको साइड में निकाल लिया। अब मैं सॉसेस रेडी कर लूँगी। तो इसके लिए मैंने एक टीस्पून विनेगर, एक टेबलस्पून रेड चिली सॉस, एक टीस्पून सोया सॉस, थोड़ा सा red food colour, orange red food colour add किया है, half teaspoon black pepper powder, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक टेबलस्पून सेजवान चटनी। सेजवान चटनी होममेड है, इसका लिंक आई बटन पर दे दूँगी। और मैंने इसके अंदर दो तीन टेबलस्पून पानी ऐड किया है और टोमेटो केचप दो टेबलस्पून भर करके ऐड कर दिया है। और ये सॉसेस मेरे रेडी है। मैं एक टेबलस्पून ऑयल ले लूँगी और इसके अंदर तीन चार कली लहसुन की इस तरीके से चॉप करके ले ली है और ऐड कर दी है। ये लहसुन मेरा फ्रीज़र में रखा हुआ था इसलिए ऐसा ट्रांसपेरेंट आपको दिख रहा होगा। ऑयल के अंदर गार्लिक को सौटे कर लेना है और इसके बाद इसके अंदर ऐड कर देना है पनीर जो मैंने फ्राई करके रखा हुआ है। तो फ्रेंड्स, मैंने क्या किया है कि इसके ऊपर टूथपिक लगा दी है क्योंकि खाने में भी आसानी हो और लुक वाइज भी ये अच्छा लगे। और अब मैं क्या करूँगी कि वो सारे सॉसेस ऐड कर दूँगी और सॉसेस ऐड करने के बाद इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है, नहीं तो ये ड्राई हो जाएगा। और बस इस तरीके से उलट पुलट करके पका लेना है क्योंकि सॉसेस पनीर के ऊपर अच्छे से लग जाए। इसके अंदर थोड़े से सफ़ेद तिल ऐड कर देने हैं। देखो फ्रेंड्स, इसका टेस्ट थोड़ा माइल्ड ही होता है, लेकिन अगर आपको थोड़ा तीखा पसंद हो तो आप अपने हिसाब से चिली सॉस या फिर लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हो, जैसे आपकी चॉइस। तो बस ये रेडी है, फ्लेम ऑफ कर दिया है मैंने। मैंने आज के इफ्तार में पोटैटो टोर्नाडो भी बनाए थे, इसकी रेसिपी चैनल पर अपलोड है, आप लोग चेक ज़रूर कर देना, लिंक आई बटन पर दे दूँगी। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का इफ्तार मेन्यू। मैंने पोटैटो टोर्नाडो बनाए, मैंने स्प्रिंग रोल एयर फ्रायर में फ्राई किए हैं और आ, मैंने Paneer satay बनाए थे और मैंने कस्टर्ड बनाया था। तो फ्रेंड्स दुआओं में ज़रूर याद रखना। So that's it for today. Hope you like the video and subscribe for more videos. Thank you. अल्लाह हाफिज़।